वेलकम व्यूअर्स और दोस्तों, सबसे पहले ये Disclaimer, और आप लोग नया डीमेट अकाउंट अप स्टॉक के साथ खुलवा सकते हैं ऑनलाइन घर बैठे बैठे, और बहुत अच्छा ऑफर आया हुआ है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक दिया हुआ है। सो जिसको डीमेट अकाउंट खुलवाना है सो फटाफट क्लिक करके best offer का बेनिफिट उठा सकता है। और जैसे कि मैंने सबसे पहले आप लोगों के साथ रिजल्ट शेयर किए थे, सो जो लोग नए हैं उनसे कहूँगा चैनल को सब्सक्राइब करिए सो that आपको भी ऑन टाइम अपडेट मिल सके। सो दोस्तों, जो रिज़ल्ट आए हैं बेसिकली मैंने ऑलरेडी अपनी एक प्रतिक्रिया उन पे ऑलरेडी शेयर कर दी है, बट हाउएवर कह सकते हो पिछले क्वार्टर से और उसके लास्ट क्वार्टर से इम्प्रूवमेंट दिख रही है हमें नेट Profit के अंदर एंड रेवेन्यू के अंदर। बट दोस्तों, मैं इसके अंदर मेरे को कमेंट वगैरह आ रहे थे क्या करना चाहिए, मंडे को अपर सर्किट लगेगा, बेच दें, होल्ड करा हुआ, ये सब कन्फ्यूजन हो रही है मीन्स रिटेल इन्वेस्टर के, तो थोड़ा मैं उसको दूर करने की अपनी तरफ से कोशिश करूँगा। सो दोस्तों, पहली चीज़ तो नो डाउट रिज़ल्ट जो दिखाए गए हैं ऑन पेपर में जो दिख रहे हैं वो बिल्कुल कह सकते हो सटीक हैं। मीन्स उससे पता चलता है कि जो बैंक है वो ग्रोइंग डायरेक्शन की ओर बढ़ रहा है। बट आपको थोड़ा सा एक पॉइंट यहाँ पर नोट करना पड़ेगा, जो रिज़ल्ट दिखाए गए हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर है जो, सो उसको भी देखना पड़ेगा कि क्या एनपीए दिखाने हैं, कैसे दिखाने हैं। सो ये दो पॉइंट आपको देखने चाहिए। बैंक ने जो बैड लोन्स हैं पंद्रह परसेंट से ऊपर इकतीस दिसंबर तक वो चीज़, और जो कह सकते हो डेप्ट रिकास्ट है आठ हज़ार करोड़। सो दोस्तों, ये दो पॉइंट जो हैं ये कह सकते हो आ, इसका भी हमें उसके अंदर इम्पैक्ट देखने को नहीं मिला है। सो दोस्तों, घबराने वाली बात बिल्कुल नहीं है। पहली चीज़ तो ये मीन्स जानकारी सब कुछ पता होना चाहिए आप लोगों को। और एसेट क्वालिटी इम्प्रूव हो रही है दोस्तों, तो सबसे बड़ी चीज़ है किसी भी बैंक के लिए। और एक और न्यूज़ थी जो यूपीआई पेमेंट प्लेटफॉर्म है उसके रिलेटेड, तो वहाँ भी यस बैंक ने बहुत अच्छा कामकाज किया दोस्तों। सो नो डाउट एफर्ट में कोई कमी नहीं है। इससे एक चीज़ क्लियर होती है, रिजल्ट ठीक ठाक दिख रहे हैं। हाउएवर उसके अंदर आने वाले टाइम में रिजल्ट में क्या हो सकता है वो तो अगला क्वार्टर और उससे नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में पता चलेगा। But as per present situation result अच्छे आए हैं और होप यह है कि Market इसको पॉजिटिव डायरेक्शन में लेना चाहिए। हाउएवर एक दो कमेंट ऐसे भी थे कि ट्राइडेंट का रिजल्ट पॉजिटिव आया था तो उसका क्यों नहीं बढ़ा। तो दोस्तों, उसको आपको देखना चाहिए कि वो ऑलरेडी रिजल्ट से पहले ही कितना भाग चुका है और ऑलरेडी ओवर बोर्ड जोन में पहुंच चुका था, तो कैसे वो आगे बढ़ेगा। Profit बुकिंग तो आएगी, ये नो डाउट है। सो यस बैंक का केस दूसरा है, ये पिछले कह सकते हो तीन चार महीने से एक पर्टिकुलर सर्कल के अंदर ट्रेड कर रहा है और जो इसने लास्ट ट्रेडिंग करी थी दोस्तों, सोलह रुपये का लेवल से नीचे भी आया था, बट हम उसे ये नहीं बोल सकते कि उसने सत्रह रुपये का लेवल तोड़ दिया। सॉरी, सत्रह से नीचे आया था, ये नहीं बोल सकते कि सत्रह का लेवल तोड़ दिया। अगर सत्रह से नीचे क्लोजिंग देता तो हम मान सकते थे कि हाँ, इसके अंदर एक बेरिश मोमेंटम आने की संभावना है। और बहुत होच पोच हुआ दोस्तों, आप पूरा सेशन देखोगे क्यू थ्री अर्निंग से पहले का, तो जाहिर सी बात है मीन्स बहुत इफ़ बट हुए, मीन्स कह सकते हो आ, पहले आगे भी बढ़ा, उसके बाद एकदम से नीचे, मीन्स अनसर्टेन माहौल था पूरी तरह कि क्या होगा रिजल्ट में। मीन्स कह सकते हो रिटेल इन्वेस्टर बहुत पैनिक थे और पैनिक भी किया जा रहा था। बट मंडे को क्या हो सकता है इसके अंदर, बेस्ट पॉसिबिलिटी क्या है, तो पहले दोस्तों आपको चीज़ समझनी पड़ेगी बात ढंग से और दिमाग में बैठानी पड़ेगी। पहली चीज़ तो आप ये नोट करके रख लो कि अगर मंडे को ये सत्रह रुपये का लेवल, सत्रह रुपये पंद्रह पैसे लगभग, इससे नीचे चले जाता है दोस्तों, सो नो डाउट मेरी तो इसमें ये राय है कि एग्ज़िट करना चाहिए, क्योंकि उसके नीचे फिर ये दोबारा से एक वही अपनी चौदह से सोलह वाली रेंज में फिर सर्कल टू सर्कल मूव करने लग जाएगा। हाउएवर अगर तेज़ी आती है तो तो तेज़ी भी दोस्तों मुझे नहीं लगता इसके अंदर बहुत ज़्यादा आने वाली है, और जब तक ये इस लेवल को नहीं ब्रेक करता, ये लगभग बीस रुपये पंद्रह पैसे का है, तब तक मुझे नहीं लगता है कि ये बहुत लंबी दौड़ लगाने वाला है। लेकिन उसके लिए इसको बीस रुपये पंद्रह पैसे का लेवल तोड़ना पड़ेगा। सो अब करना क्या है वो देखते हैं। मेन चीज़ दोस्तों एक चीज़ देखनी है, सत्रह से नीचे आए आने वाला हो मतलब सत्रह सत्रह रुपये दस पैसे का स्टॉप लॉस होना चाहिए अपने पास। पहली पॉइंट तो ये क्लियर हो गया। दूसरी बात, अगर बीस रुपये तक या कह सकते हो उन्नीस रुपये भी क्रॉस कर जाता है तो मैं तो वहाँ पर कहूँगा कि प्रॉफिट बुकिंग भी होनी चाहिए। और जो छोटे निवेशक हैं, छोटे मीन्स जिनका टाइम फ्रेम जो क्वार्टरली रिजल्ट का वेट कर रहे थे या पंद्रह दिन का वेट करने थे या एक महीने के लिए इसको लिया था, उनके लिए बता रहा हूँ ये चीज़ मैं। सो उनको तो मेरे हिसाब से उन्नीस रुपये का लेवल, अठारह रुपये के लेवल पे प्रॉफिट बुक करके एग्जिट कर लेना चाहिए दोस्तों। इतनी लंबी चौड़ी उम्मीद नहीं करनी चाहिए अभी येस बैंक के लिए। बट जिनका थोड़ा सा लॉन्ग टर्म प्रोस्पेक्टिव है, लॉन्ग टर्म दोस्तों इसमें कम से कम जो मुझे लगता है लॉन्ग टर्म, वो कम से कम नेक्स्ट दो से तीन साल आपको मिनिमम देने पड़ेंगे इसको।
तब जाके कुछ कह सकते हो आउटपुट सामने आएगा कि क्या हो, होगा इसके अंदर और कितना टारगेट वगैरह क्या हो सकता है। क्योंकि जो अभी दस हज़ार करोड़ पे जुटाने वाले हैं और कैपिटल चाहिए, मीन्स बहुत पेच है दोस्तों। अगला क्वार्टर आपको पता ही है कि मीन्स बहुत ज़्यादा चिंताजनक भी हो सकता है, आ, क्योंकि फिर यही स्थिति हो जाएगी कि आगे क्या आएगा, एनपीए बढ़ते हैं घटते हैं, बिजनेस होगा नहीं होगा। बट जो हो चुका है मैं उसके ऊपर बोल रहा हूँ, लॉन्ग टर्म वालों को मिनिमम दो से तीन साल देने पड़ेंगे, उसके बाद ही कुछ आउटपुट पता चल पाएगा कि आपकी जो एक इन्वेस्टमेंट है उसकी क्या कैपिटल गेन उसके अंदर हो सकता है। बस शॉर्ट टर्म वालों के लिए मैंने बता दिया दोस्तों, ज़्यादा की उम्मीद ना रखें और मौका मिलते ही प्रॉफिट में आके एग्जिट भी करना चाहिए। सो ये मेरी राय थी, होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। सत्रह से नीचे आए तो सीधे बाहर, उन्नीस जो ये लेवल है बीस से पंद्रह का ऊपर दिखे तो जाहिर सी बात है एक और तेईस चौबीस का आंकड़ा ये पहुंचा सकता है शॉर्ट टर्म के अंदर। सो दोस्तों बात समझ में आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।